साथियों, आज हम लोगों को इस दिल्ली की सड़कों पे अगर बैठना पड़ रहा है तो क्या कारण है कि हम लोग दिल्ली की सड़कों पे बैठे हजारों वर्सों से जो हमारा समाज है किस तरीके से जूचते हुए किस तरीके से संघर्स करते हुए आज इस सिस्तिती में पहुचा है लेकिन जो सवनवादी मानसिक्ता के लोग हैं वो इसे देखना नहीं चाहते हैं आप कैसा समाज बनाना चाहते हो क्या बाबा साहब ने ऐसे समाज की कल्पना की थी क्या लुईया ने ऐसे समाज की कल्पना की थी जिस तरीके से हिंदू और मुस्लिम में देश को बात रहे हो ऐसे समाज की कल्पना नहीं की थी और जिसकी जितनी संक्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी की बात हुई थी लेकिन आग विश्वित्यानों में उच्च सिक्चा संस्थानों में क्या इस्तिती है मैं कुछ तथे पेज करूँगा आपके सामने जिसे आपको देख करके सुन करके इस्तिती की पता चलेगी कि हमारी संख्या 85% है लेकिन हमारा प्रतनिरित तो कितना है अरे 15% वाले 85 के बराबर की विश्वित्याले में हिस्सेदारी रखे है मैं बताना चाहूंगा कि जब आरक्षन लागू हुआ उच्च संस्थानों में तो 1997 में SCST आरक्षन के ताग उच्च संस्थानों में आरक्षन प्रस्तुत की गई वैसे ही 2007 में स्थिति आई हो वी सी के पक्ष में लेकिन कितने स्थिति कब तक क्या हुई उस पे आप मुझे बता दो मैं बताना चाहूँगा कि जब समाजिक प्रतिनित्तु की बात होती है हम लोगों के बीच में अली अन्वर साहब जी आए हैं हम इनका मंज के मादन से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं हम लोगों के बीच में समाजिक न्याय के योध्या प्रोफेसर रतलाल सर है सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं मैं समाजिक प्रतिनित्तु की बात कर रहा था 1931 में जाती जंगर्णा होती है उसमें जब संख्या की बात हुई तो आकलों के हिसाब से 15% SC साड़े 7% ST और 52% OBC की बात हुई लेकिन साथियों कुल मिलाके ये सब 85% तक की बात भूची लेकिन हुआ क्या सब्ता और साशन में बैठे लोग किस तरीके से अपना डिफाइन किये संबिधान में पत्रिध्यत्व हमारा सबसे ज़्यादा संबिधान निकले वाला हमारे लोग देश को अजादित दिलाने वाले हमारे लोग लेकिन उच्छ सिख्छा में पत्रिध्यत्व किसका इस पे सवाल है साथियों मैं बताना चाह रहा था कि 15% अबादी वाले जो SC है उसका पत्रिध्यत्व साथ परसेंट साथ परसेंट है जो साथे साथ परसेंट SC है उसका पत्रिध्यत्व 2.1% है और जो 52 से 54% OBC का पत्रिध्यत्व है मैं उसका बात बता देना चाहता हूँ वो 5% है मेरे साथ ही हूँ अरे ये क्या है आप संक्या के हिसाब से देख लो सत्ता में हम बैठाते है सासन में हम बैठाते है लेकिन मेरा प्रतनित्थ तो कहा है इस पे सवाल करने हम आये है इस पे सवाल करने आये है साथियो जब रोश्टर की बात आती है तो रोश्टर पे हम बताना चाहेंगे किस तरीके से ये रोश्टर का खेल खेला गया दलित पिछले अल्पसंग्चक माइनाइटीज के लोगों के साथ किस तरीके का छलावा किया गया मैं इसको बताना चाहता हूँ अगर रोश्टर की प्रकिया जो चल रही थी विस्सुमित द्यालो को सिक्षर संस्थान को अगर एक तुम संस्थान मान करके विस्सुमित द्यालो में अगर रोश्टर प्रकिया लागू किये थे तो इस परकार भागीधारी थी कि 200 तक पॉइंट चलते थे जिसमें से हर चोथा OBC होता था हर साथमां SC होता था हर आटमां OBC होता था फिर 12 मां OBC होता था फिर SC होता था फिर 14 मां SC होता था लेकिन खेल क्या खेला गया मेरे साथियों खेल कि इस तरीके से खेला गया मैं उसे बताना चाहता हूं कि विस्सुमित द्याले को यूनिट ना मान करके कालेज को यूनिट ना मार करके एक दिपार्टमेंट को यूनिट माना गया और उसमें एक एक सीट लिगाल करके बाते की गई कि इस तरीके से अगर प्रफेसरों की नियुक्ति होगी रीडरों की नियुक्ति होगी तो जो समाजिक नाय के पसंद लोग है वो भी सुभी द्याले में आने ही पाएंगे सवाल में उठा पाएंगे पेस में जिस तरीके से गुंगी बहरी सरकार चल रही है उसके पीछे सारे लोग चलने का काम करेंगे नहीं अब ऐसा नहीं होगा कलित पिच्णा अर्पसंग क्युआ सवाल उठाने पे तुला है क्योंकि वो जान गया है कि अगर हम भीर का हिस्सा बने रहे अगर भीर के पीछे चलते रहे तो वही हाल होगा जो रोहित बेमुला का कर दिये रोहित बेमुला एक मुखर बेक्ति था हम लोगों के समाजिक नाज पसंद लो जिस तरीके से देश में अलग बिगुल फुका उसकी आवाज को दबाने के लिए तरह तरह की बाते रखी गई और उसकी संस्थानी खत्या कर दी गई साथियों इसी तेरे पॉइंट जो लागू किया गया भी बियेच्चू का एक्षाथ अलहाबाद उच्चने अले में रिपधायर करता है और उसमें इस पत्रनिंत्त्र की बात करता है तो उच्चने अले भी निर्णे देता है लेकिन UGC और ये संगी सरकार आरेक्चर तो तार-तार कर देती है दो-चार मैट बस दो मैट मैं चाहता हूँ कि आगे की बाते मैं बता दू कि ये लोग एक एक दो दो करके संख्या प्रोफेसरों की रीडरों की एसिस्टेंट प्रोफेसरों की निकाल रहे साथियों ताकि जो समाजिक नाय पसंद लोग हैं वो ना आएं वो सवाल ना उठाएं विसुबिध्याले में किस तरीके से ये काम कर रहे हैं आप सबको पता है उसी तरीके से अब जब 14 सीटे हुआ करती तो किस तरीके से साथ भालाता किस तरीके से बैक लागों की भरती आती लेकिन इन सबको जोड़ करके ये लोग डिपार्टमेंट वाइज एक-एक सीट एक-एक सीट निकालने का प्रयास कर रहे हैं अभी आप लोगों ने देखा अटल बिहारी बाजपेई हिंदी भिस्विद्याले भोपाल की मैं बात बताना चाहता हूँ साथ ये वहाँ पे SC, SC, OBC कोई सीटे नहीं आए वहा पे UNRECEPT की बात जबाएगी तो सवन लोग को भरा जाएगा धलित पिछडों का नाम कहीं नहीं आएगा मेरे साथ यूं तलित पिछडों का नाम कहीं नहीं आएगा इसी तरीके से इंद्रा गांधी राज्टे जन जाती भी सुभिद्याले नाम तो दे रहते हैं कि पतनिरित्व इंद्रा गांधी जन जाती भी सुभिद्याले है उसमें पतनिष्ट वदिया जाएगा लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ कि कोई भी न जन जाती है न कोई पिछड़ा है न को रिजर्ब किया जाता है मेरे साथ जो इसी तरीके से मैं एक बात और बताना चाहूंगा कि जिस तरीके से देश में चीजे चल रही हैं इनको विश्व बिद्याले में समाजिक नहाए के पसंद लोग पसंद नहीं है इनको अगर पसंद है तो जो संग की दलाली करता हो जो इनकी बात करता हो उनको भीसी बनाएंगे उनको प्रुफेसर बनाएंगे और उनको विश्व बिद्याले में बैठाएंगे अभी बीश्यों कि संग जब सूची निकली तुसमें छैसी एस्टी और ओभी सिकी संक्या थी चबकि उसमें संख्या लगबड़़़़़़़ को फंफ़ीक किया आप कैसा देश बनाना चाहते हो इसंप 10 में संधर सन झाहरा लाट के लोग रहते हैं 5 9 करदेश्घी पर्सेंट जब इनका भागिदारी है तुक क्लिक ऐसा देश बनाना चाहते हो 15 को पचासी परसेंट का हग देते हो और पचासी परसेंट को आप कहां ले जाते हो तमाम बाते हैं साथियों तमाम बाते हैं लेकिन हम लोगों के बीच में वक्तों वक्ताओं की कड़ी लंभी है तो मैं आज जो उच्छा में पचिनित्तों के सवाल पर इकत्या हुए है इसको यही नहीं सवाप्त करना है इसको हर विस्वित्याले में एक मुहिम बना करके एक लक्ष बना करके इस पर काम करना होगा तमाम यातनाएं आपको दी जाएगी लेकिन उनसे डरने की जरूरत नहीं है तमाम इपायार किये जाएगे लेकिन डरने की जरूरत नहीं है आपके साथ आपका जमात है आपके साथ आपके लोग है आप लोग बस खड़े रहिए आपका प्रित्तों होगा हम बता के जाना चाहते हैं कि हम लोग लड़ेंगे और आगे बढ़ेंगे जय भीव जय मंगे